नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी लेकर आई हूँ फिर से आपके लिए हिंदी के ऑनलाइन क्लास। तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। देखिए, हम पढ़ रहे हैं आज Bihar board twelfth class Hindi की बुक, और हिंदी की बुक में देखिए अब तक हमने गद्य खंड को पूरा कर लिया है और अब जो हमारा स्टार्ट होने वाला है बहुत ही जल्द शुरू करने वाले हैं हम काव्य खंड को। और उस काव्य खंड के बारे में यानी गद्य खंड के बारे में मैंने आपको बताया था, और अब जो हम काव्य खंड शुरू करने वाले हैं उस काव्य खंड के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि काव्य होता क्या है, यानी कि गद्य और पद्य, हम पद्य भी बोलते हैं काव्य को। तो ये जो पद्य या फिर जो काव्य है वो होता क्या है, वो कैसे है, क्या क्या चीज़ें होती है उसके अंदर, क्या क्या उसके अंग होते हैं, क्या तत्व होते हैं, किन किन रूपों में होता है, ये सारी चीज़ें हमें मालूम होनी चाहिए। ठीक है, तो इसी के साथ आज हमारा जो ये लेक्चर है थोड़ा सा स्पेशल है, थोड़ा सा अलग है, चैप्टर्स को हट के है थोड़ा, यानी कि जिस काव्य को हम पढ़ने वाले हैं उस काव्य का परिचय है। तो आज हमारा जो लेक्चर है वो क्या है, काव्य परिचय के रूप में है। तो शुरू करते हैं हमारा काव्य परिचय। काव्य क्या है, कविताएं, और कविताओं की क्या क्या चीज़ें होनी होती है, क्या क्या आवश्यकताएं होती है। ऐसे ही आप अपने मन में विचार आया और आपने कुछ लिख दिया तो ऐसा नहीं होता है। वो जो मन के जो विचार है, जहाँ पर विचारों की अभिव्यक्ति होती है वो गद्य कहलाता है, और काव्य उससे बिल्कुल अलग है कि जहाँ पर भावों की अभिव्यक्ति होती है। आपने कुछ फील किया, कुछ भावुक, आप भावुक व्यक्ति हो, आपने कुछ फील किया और आपके अंदर कुछ भावनाएं आई हैं, उस भावनाओं के फलस्वरूप यानी भावनाओं के उपरांत आपके अंदर कोई विचार आया है, यानी कि कुछ पंक्तियां आ गई हैं, तो वो पंक्तियां क्या हो जाएगी, काव्य का रूप ले लेगी। ऐसे ही आपने किसी एक विषय के ऊपर सोचा, बहुत सोचा, बहुत सोचा, सोचने के उपरांत उपरांत यानी कि सोचने के बाद में आपके कुछ विचार बनते हैं, जो विचार आए हैं वो गद्य के अंतर अंतर्गत आ जाते हैं। तो जहाँ विचारों की अभिव्यक्ति होती है वहाँ गद्य कहते हैं उसे, और जहाँ भावों की अभिव्यक्ति होती है वहाँ उसे काव्य कहते हैं, पद्य कहते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा काव्य परिचय। ये है काव्य क्या है। सबसे पहले हमारा प्रश्न क्या आता है कि काव्य क्या है। तो क्या है काव्य, देखिए कि काव्य वह छंदोबद्ध, छंदोबद्ध यानी कि काव्य का एक अंग है कि जिसमें छंद होता है। ठीक है, छंद क्या है, एक लयबद्ध रचना जिसमें गति, यति, लय, तुक का ध्यान रखा जाता है, वह होती है छंद। काव्य एक वह छंदोबद्ध एवं लयात्मक जिसमें लय होता है, गेय शैली होती है। ठीक है, साहित्यिक रचना है जो श्रोता यानी कि सुनने वाले, पाठक जो पढ़ने वाले, सुनने वाले या फिर पाठक पढ़ने वाले के मन में भावात्मक आनंद की सृष्टि करती है। भावात्मक आनंद, एक अंदर से अंदरूनी आनंद, अंदरूनी खुशी उत्पन्न करती है।
खुशी मतलब पैदा करती है, तो वह क्या होता है? काव्य होता है। कि काव्य को पढ़ने के बाद या फिर काव्य को सुनने के बाद, काव्य क्या एक भजन भी हो सकता है, काव्य एक कविता है, काव्य एक गाना भी हो सकता है, काव्य कुछ भी पद भी हो सकता है, काव्य शब्द भी हो सकता है, काव्य सूक्तियाँ भी हो सकती है, काव्य दोहे भी हो सकते हैं, तो कुछ भी हो सकता है। इन सबको सुनने के बाद आपको आत्मानुभूति होती है, एक आंतरिक आनंद की अनुभूति है, आंतरिक सुख प्रदान होता है, वह क्या होता है? काव्य होता है, है ना। दूसरे अर्थ में वह वाक्य रचना जिसमें चित्र किसी रस या मनोवेग से पूर्ण हो। चित्र यानी कि आपके सामने कोई एक बात कही गई है और उसको लय, लयात्मक और छंदोबद्ध रचना के तहत आपके सामने प्रस्तुत करी है। छंदोबद्ध रचना यानी कि कोई एक गाने योग्य भजन को आपके सामने प्रस्तुत प्रस्तुत कर दिया है, तो उस भजन या फिर दोहे को प्रस्तुत करा है, तो उस दोहे के अंदर जो भी बात कही गई है आपके सामने रस और आनंद के साथ में चित्रित हो गई है, यानी कि आपको दिखाई दे रही है कि वो क्या है और वह किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। व्यापक स्तर पर यानी कि बड़े स्तर पर काव्य का अर्थ गद्य पद्य में रचित भावात्मक सामग्री से है, किंतु संकुचित अर्थ में इसे कविता ही कहते हैं। तो काव्य क्या है? काव्य एक कविता है, काव्य कविता है। उसके बाद काव्य के दो पक्ष होते हैं। कितने पक्ष होते हैं? दो पक्ष होते हैं। सबसे पहला होता है भाव पक्ष, दूसरा होता है कला पक्ष। अब भाव पक्ष में क्या होता है कि काव्य के अंदर किन भावों की अभिव्यक्ति की गई है, किन भावों को व्यक्त किया गया है, किन भावों को यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है, कवि के या फिर जो वक्ता है, जो भी इस काव्य को प्रस्तुत कर रहा है उसके कौन से भाव है, किस विषय को लेकर यहाँ पर कविता की रचना रची है, उस कविता में उस विषय के लिए या किसी प्रकृति को लेकर, किसी के व्यक्तित्व को लेकर अगर कोई रचना रची है, उस रचना में वहाँ पर भाव कौन कौन से प्रस्तुत हो रहे हैं, वो होता है उसका भाव पक्ष। दूसरा होता है कला पक्ष। कला पक्ष की बात बताएं कि जैसे एक मकान की बात बताती हूँ मैं आपको, एक, एक घर बनाया है, घर बनाने में कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है, वस्तुओं की, पत्थर की, ईंटों की, सीमेंट, रेत वगैरह बहुत सारी चीज़ों की, यहाँ लोहे की भी आवश्यकता होती है, लकड़ियों की भी आवश्यकता होती है। तो ये तो सब क्या हो गई सामग्री। इससे सबसे जुड़कर, इन सबसे जुड़कर एक भवन का निर्माण हुआ। तो वो क्या है, दीवारों का निर्माण करके एक भवन का निर्माण हो गया। तो वो क्या हो गया, एक कविता बनी है। किससे बनी है कि कला पक्ष से, यानी कि कुछ चीज़ों से, कुछ चीज़ों से मिलके कुछ वस्तुओं को लेकर हम समूह बनाकर और उनको जोड़ तोड़ करके और फिर ऐसे एक भवन का निर्माण कर देते हैं। वैसे ही कुछ व्याकरणिक भाषा, कुछ सांस्कृतिक भाषा शैली, कुछ भाषाओं को लेकर, कुछ व्याकरणिक पहलुओं को लेकर उसके अंदर काव्य के अंगों को लेकर, जिसमें रस, अलंकार, छंद, काव्य गुण, काव्य दोष, शब्द शक्ति, इन सब का समावेश करके एक रचना तैयार की जाती है, उसे कहते हैं काव्य। तो कला पक्ष क्या हो गया, जिसमें काव्य के अंगों का समावेश होता है, जिसमें कौन सी भाषा शैली का उपयोग किया गया है, किस तरह की शब्दावली का उपयोग किया गया है, संस्कृतनिष्ठ है या सहज सरल भाषा है, इस तरह की बातें अगर आती है, इस तरह के कोई विचार आते हैं तो वो कला पक्ष में आते हैं, और जहाँ पर भाव होता है तो वो भाव पक्ष में आता है। ठीक है, आगे देखते हैं काव्य के अंग। अब हम आते हैं काव्य के अंगों की तरफ कि कला पक्ष के अंतर्गत काव्य के अंग समाविष्ट होने चाहिए। कला पक्ष में काव्य के कौन कौन से अंगों को लिया गया है, यानी कि अंग से क्या लेंगे आप, सबसे पहले देखिए कि छंद कौन सा है भाई, बहुत सारे छंद हैं। ठीक है, जो छंदोबद्ध जिसमें गति, यति, लय, तुक का ध्यान रखा जाता है वह छंदोबद्ध रचना होती है, जिसमें छंद के तीन भेद होते हैं, समछंद, विषम छंद और सममात्रिक छंद। ठीक है, मात्रिक छंद और विषम मात्रिक छंद, इस तरह से छंदों को बांटा गया है। उसमें भी कई भेद है, चौपाई है, चौपाई है, हरि गीतिका, गीतिका। उसके बाद में आ जाता है हमारा वर्णिक छंद आ जाता है। वर्णिक छंद में देखिए कि वर्णों की गणना की जाती है और मात्रिक छंद में मात्राओं की गणना की जाती है, यानी कि मात्रिक और वर्णिक छंद को फिर से डिवाइड किया गया है। उसके बाद आते हैं हम अलंकार की तरफ कि अलंकार कौन से होते हैं, यानी कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो शब्द होते हैं वो कौन कौन से होते हैं और कैसे कैसे शोभा बढ़ा रहे हैं। जैसे एक आ, महिला की शोभा बढ़ाने के लिए बहुत सारे आभूषण धारण किए जाते हैं, वैसे ही काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए भी उसके अंदर कुछ आभूषण धारण करवाए जाते हैं, जिसे क्या कहते हैं, अलंकार। तो अलंकार अलंकार क्या होते हैं, जो कविता को और सुंदर बनाने का कार्य करते हैं। उसके बाद आता है रस। अब देखिए कहा जाता है कि रस को काव्य की आत्मा कहा गया है। क्यों कहा गया है कि रस का मतलब होता है आनंद। क्या होता है? आनंद। ठीक है, यानी कि कोई कविता हमने पढ़ी, कविता है, लेकिन उससे हमें किसी प्रकार का आनंद प्राप्त नहीं हुआ तो वो काव्य की श्रेणी में नहीं आएगी। भले ही वो अलंकार के साथ लिखी है, भले ही वो छंद के साथ लिखी है, लेकिन उसके अंदर किसी प्रकार से रसानुभूति नहीं है, रस का समावेश नहीं है, किसी प्रकार का भाव नहीं आया है। चाहे आप करुण रस की बात करें, चाहे आप रौद्र रस की बात करें, चाहे शांत रस की बात करें, चाहे श्रृंगार रस की बात करें, किसी भी रस की बात करें, अगर कोई रस वहाँ नहीं आया है, कोई ऐसी अनुभूति नहीं आई है, तो वो काव्य की श्रेणी में नहीं आएगी। इसलिए काव्य में सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो है रस, यानी कि रस काव्य की आत्मा कहा गया है। अगर आत्मा ही नहीं है किसी व्यक्ति की तो वो व्यक्ति क्या एक मांस का पुतला है, एक लोथड़ा है बस, और कुछ नहीं है। ऐसे ही अगर किसी काव्य में रस नहीं है तो वो सिर्फ कुछ पंक्तियों का समावेश हो, अन्यथा और कुछ भी नहीं है। अगर इसमें रस है, आनंद है, सुख है, कोई भावानुभूति है, तो ही वह काव्य की श्रेणी में आएगी, अन्यथा नहीं आएगी। आगे देखिए कौन सा है काव्य गुण। अब भाई देखिए काव्य में गुण भी होते हैं। अब गुण तीन प्रकार के होते हैं, ओज, प्र, प्रसाद, माधुर्य और ओज, इसका सीक्वेंस यही है कि प्रसाद गुण, माधुर्य गुण और ओज गुण। अगर सीधी सरल भाषा में कोई बात कही गई है तो वहाँ प्रसाद गुण हो गया। अगर थोड़ी सी मधुरता के साथ कही गई है, विशेषता के साथ कही है, लाक्षणिकता के साथ कही है, तो फिर वहां पर माधुर्य गुण हो गया। उसके बाद यदि कोई बात बहुत तेज तर्रार और आवेश में आकर कही है, गुस्से में आकर, तो वहाँ ओज गुण, जहाँ पे ओजस्वी स्वर आता है वहाँ ओज गुण हो जाता है, है ना। आगे देखिए, अब है शब्द शक्ति। अब शब्द शक्ति भी किसी काव्य का गुण माना जाता है कि काव्य का अंग है शब्द शक्ति। शब्द शक्ति का होना भी अनिवार्य है। कैसे कि अगर कोई काव्य, कोई कविता का पद है, उसमें जो बात कही गई है वो किस अर्थ में कही गई है, मुख्य अर्थ में कही गई है, लक्षण अर्थ को प्रकट करने के लिए कही गई है, या फिर व्यंग्यार्थ में कही गई है कि बात कहनी क्या है लेकिन इसका अर्थ कुछ और निकालना है, तो वहां पर क्या हो जाती है, शब्द शक्ति हो जाती है। तो काव्य के अंग है कौन कौन से, छंद, अलंकार, रस, काव्य गुण और शब्द शक्ति। इन सभी चीज़ों का काव्य में होना आवश्यक है, अन्यथा वह काव्य की श्रेणी में नहीं आएगी। जो भी कोई रचना है जो कवि के द्वारा लिखी गई है वह काव्य की श्रेणी में नहीं आएगी। आगे देखिए, अब आते हैं हम काव्य के रूपों की तरफ, ठीक है। यानी कि काव्य के दो रूप होते हैं, पहला है श्रव्य काव्य, दूसरा है दृश्य काव्य। यानी कि एक कविता ऐसी होती है जिसे हम सिर्फ सुन सकते हैं, जो सुनी जा सकती है, जो रूपक और उपरूपक में होती है। लोग बाग कई आपने देखा होगा कि त्योहारों के अवसर पर कई लोग झुंड बनाकर आते हैं और एक भजन सा या गीत सा सुना के चले जाते हैं, तो वो क्या हो गया, श्रव्य काव्य, जिसे हमने सिर्फ सुना है। उसके बाद आता है दृश्य काव्य, जो देखा जाता है, जिसमें दृश्य काव्य यानी कि जो लिपिबद्ध किया हुआ हो। श्रव्य काव्य तो सिर्फ सुनने योग्य है, सुनने के लिए, और जो दृश्य काव्य है वो लिपिबद्ध किया हुआ होता है, लिपिबद्ध किया हुआ यानी कि लिखा गया, जो लिखा हुआ है, ठीक है। यानी कि जो सिर्फ सुनने के लिए है, जो सुना जाता है, सिर्फ सुना सुनाया है, उसको लिखा हुआ हमने कभी देखा नहीं है, तो वो श्रव्य काव्य में आता है, जिसमें रूपक और उपरूप रूप उपरूपक आते हैं। उसके बाद में आता है दृश्य काव्य। तो दृश्य काव्य दो प्रकार का होता है, प्रबंध और मुक्तक। प्रबंध यानी कि नियमों में बंद कर, कुछ प्रवृत्तियां होती है, कुछ काल होते हैं, उन कालों के अनुसार कुछ नियम होते हैं कि कविता लिखने के क्या नियम है, उन नियमों को लेकर फिर आप काव्य रचना कर रहे हो तो प्रबंध काव्य में काव्य में आएगी। और अगर आप नियमों से मुक्त होकर स्वच्छंदता के साथ काव्य रचना कर रहे हो तो वो मुक्तक काव्य के अंतर्गत आएगी। तो ये थे काव्य के रूप, श्रव्य काव्य और दृश्य काव्य। अब हम आते हैं काव्य में धारा के लिए, यानी कि काव्य में जो हम भक्ति धारा की बात करते हैं, यहाँ पर ये भक्ति धारा है।
काव्य के रूप में देखिए तो भक्ति धारा बहुत ही प्रमुख मानी जाती है, बहुत मुख्य मानी जाती है। जब हम भक्ति काल की बात करें तो भक्ति काल में जो काव्य था वो दो प्रकार का था, सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा। सगुण भक्ति धारा की दो शाखाएं थी, राम भक्ति धारा और कृष्ण भक्ति धारा। ऐसे ही निर्गुण भक्ति धारा की दो शाखाएं थी, ज्ञानाश्री और प्रेमाश्री। ज्ञानाश्री कौन सी थी? संत काव्य, और प्रेमाश्री थी सूफी काव्य। जहाँ पे सूफियाना अंदाज में प्रेम को प्रकट किया जाता है वहाँ पर सूफी काव्य था, और जहाँ पे सज्जनता दिखाकर एक साधु के रूप में प्रेम को प्रकट किया जाता है वहाँ पर ज्ञानाश्री शाखा थी। इसी प्रकार से सगुण भक्ति धारा में जहाँ पर राम के भक्त थे वहाँ उन्होंने राम अपने राम एक व्यक्ति राम को इष्ट मानकर और फिर काव्य की रचना करी है, उनके गुण दोषों को, उनके दोषों, उनके गुणों को बताकर। सगुण काव्य में क्या था कि राम भक्ति धारा में राम को इष्ट मानकर फिर अपने काव्य की रचना करी है, अपने प्रेम को प्रकट किया है, वहां पर राम भक्ति धारा की शाखा आती है। और दूसरा है कृष्ण भक्ति धारा, यहाँ पर कृष्ण को इष्ट मानकर उनके साथ सखा भाव में, उनके साथ प्रेम लीला में, उनके साथ कई प्रकार से गोपियों के माध्यम से, सूरदास के को देखिए तो, मीरा को देखो तो, रसकांत को देखो तो, तो ये सारे के सारे कवि कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब देखिए आगे चलते हैं हम। यहाँ पर हिंदी साहित्य का काल विभाजन दिया गया है आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल के अनुसार, जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हिंदी सा, हिंदी साहित्य का जो काल विभाजन है वो चार भागों में बटा हुआ है। अब इसे कई जो भी आचार्य है, कई महानुभाव है, कई ऐसे साहित्यकार हैं जिन्होंने अलग अलग नाम दिए हैं, लेकिन हम यहाँ पर जिनका विवरण विवेचन कर रहे हैं वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जो पहला काल है उसको आदिकाल नाम दिया है और जिसका वीर गाथा काल भी है। जैसे राहुल सांकृत्यायन ने उसे श्रृंगार काल, सामंत काल आदि अनेक अनेक नाम से पुकारा है, और भी मिश्र बंधुओं ने अलग नाम से पुकारा है, और भी बहुत से अलग अलग नामों से पुकारा है। तो ऐसे ही आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो पहला काल था, जो विक्रमी संवत 1050 से 1375 तक का समय है, जिसके अंतर्गत उसे आदिकाल यानी कि वीर गाथा काल कहा है। वीर गाथा काल इसीलिए कहा है जहाँ पे वीरों का वीरों का बखान किया गया था, वीरों के शौर्य की गाथाएं लिखी गई थी। ठीक है, आगे देखिए दूसरा काल जो आता है पूर्व मध्यकाल, जिसे भक्ति काल कहते हैं। क्या कहते हैं? भक्ति काल, जिसमें मैंने आपको सगुण और निर्गुण भक्ति धारा बताई है, वो इसी भक्ति धारा की काव्य के अंतर्गत आती है। तो इसी भक्ति काल में सगुण और निर्गुण दो धाराएं चली थी। ठीक है, अब देखिए क्या है कि भक्ति काल को कहा जाता है मध्यकाल, यानी मध्यकाल दो प्रकार का था, पहले पूर्व मध्यकाल और जो बाद वाला है उसे उत्तर मध्यकाल। तो पूर्व मध्यकाल का समय माना जाता है 1375। यहाँ 1375 विक्रमी संवत समाप्त हुआ और यहाँ से भक्ति काल शुरू हो गया और 1700 विक्रमी संवत तक चला था। उसके बाद 1700 विक्रमी संवत से उत्तर मध्यकाल शुरू हो गया, यानी कि रीति काल, जहां पर श्रृंगारिकता का बहुत प्रचलन हुआ था।
भगवान की भक्ति को छोड़कर और आश्रयदाताओं की भक्ति करने लग गए। जो भी कवि थे, दरबारी कवि थे, चारण कवि थे, वो ईश्वर की भक्ति को छोड़कर, क्योंकि उनकी, उनके भरण पोषण की मुसीबत आ रखी थी, भरण पोषण का सवाल था, उस भरण पोषण के कारण जिस आश्रयदाता की श्रेणी आश्रय में ये कवि और चारण रहते थे, जितने भी कवि दरबारी कवि बन गए थे और चारण कवि थे, वे सारे के सारे अपने आश्रयदाताओं के बखान के लिए उन्होंने ये काव्य रचना करी और वो किस में आती है, रीतिकाल के अंतर्गत आती है। तो ये जो रीतिकाल है वो 1700 विक्रमी संवत से 1900 विक्रमी संवत तक का समय आता है, ठीक है। अब आते हैं हम नंबर चार की तरफ, जो अभी हमारा समय चल रहा है, आधुनिक काल, ठीक है। यानी कि उन्नीस सौ विक्रमी संवत से अब तक का समय, आज तक का समय किस श्रेणी में आता है, आधुनिक काल के समय में आता है। 1900 विक्रमी संवत से अब तक का समय, जिसे कहते हैं गद्य काल। अब देखिए आप कहेंगे कि पद्य भी तो है, तो इसे पद्य काल और गद्य काल दोनों क्यों नहीं कहा? तो मैं आपको बताऊं कि सबसे ज़्यादा जो साहित्य लिखा गया है वो गद्य में लिखा गया है। जो आधुनिक काल था वो प्रारंभ में गद्य काल था, उसके बाद धीरे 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 बाद में पद्य का विकास हुआ। छायावाद नहीं, आप देखें कि आधुनिक काल के आधुनिक काल के भी को भी पांच भागों में बांटा गया है। पहला है भारतेंदु युगीन काल, दूसरा है द्विवेदी युगीन काल, नंबर तीन का है पूर्व छाया छायावाद जो युग आता है वो, ठीक है। तो छायावाद युग में काव्य को चार स्तंभ दिए गए थे। तो चार स्तंभ कौन कौन से थे? सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा जी। इन चारों ने मिलकर जो छायावाद को ऊपर उठाया है और काव्य को एक भावानुभूति दी है, वो बहुत ही अनोखी और विलक्षण है। तो ऐसे छायावाद तीसरे नंबर पर आया। उसके बाद में जो आता है उत्तर छायावाद, यानी कि शुक्ल युग भी बोलते हैं और उत्तर शुक्लोत्तर युग भी बोलते हैं। उसके बाद जो आता है काल, वो आता है प्रगतिवादी, नई कविता, प्रयोगवादी, साठोत्तरी और बहुत सारी कविताओं का प्रचलन चल जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा आधुनिक काल का समय, जिसमें सबसे पहले गद्य लिखा गया था, गद्य साहित्य लिखा गया था, जिसमें आप कहानियां ले लो, उपन्यास ले लो, निबंध ले लो, आलोचना ले लो, समीक्षा ले लो, डायरी ले लो, बहुत सारी जीवनी ले लो, बहुत सारी चीज़ें लिखी गई थी, ठीक है। और धीरे धीरे बाद में पद्य का विकास हुआ था, पहले गद्य का विकास हुआ था। हो गया। इसके बाद चलते हम देखिए आपके पाठ्यक्रम की तरफ चलते हैं कि अब हम काव्य खंड शुरू करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम बता दें कि हमने गद्य खंड को पूरा पढ़ लिया है और कौन-कौन से चैप्टर हमने पढ़ लिए हैं। तो देखिए बातचीत हमने पढ़ लिया बालकृष्ण भट्ट जी का, उसने कहा था पढ़ लिया चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का, संपूर्ण क्रांति पढ़ लिया हमने जयप्रकाश नारायण जी का, अर्ध नारीश्वर पढ़ लिया हमने रामधारी सिंह दिनकर जी का, रोज पढ़ लिया सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी का, एक लेख और एक पत्र भगत सिंह जी का पढ़ लिया, ओ सदा नीरा जगदीश चंद्र माथुर जी का पढ़ लिया, ठीक है। सिपाही की माँ मोहन राकेश जी के द्वारा, प्रगीत और समाज नामवर सिंह की जी के द्वारा, झूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की जीवनी है ये आत्मकथा एक तरह की, हंसते हुए मेरा अकेलापन मलयज के द्वारा, उनकी डायरी के पन्ने हैं ये, तिरिच शिक्षा जिद्दू कृष्णमूर्ति जी के जो विचार थे, एक विश्व विश्व गुरु यानी कि विश्व शिक्षक के रूप में जिनको माना गया था, उनके बारे में हमने पढ़ा। और उसके बाद देखिए अभी हमने ये सारा कुछ पढ़ लिया है, उसके बाद जो आता है अब हम शुरू करने वाले हैं काव्य खंड, यानी कि जिसका परिचय मैंने आपको दिया कि काव्य क्या है, काव्य के अंग क्या है, काव्य के तत्व क्या है, काव्य के रूप क्या है, काव्य के पक्ष क्या है, काव्य कहाँ कहाँ किस का, काल का, जो आ, हिंदी साहित्य वो कितने कालों में विभाजित हुआ, उसमें काव्य कहाँ से शुरू हुआ, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी। और आप देखेंगे कि आपके पाठ्यक्रम में काव्य कितना आया है और कौन कौन से चैप्टर है और उसके लेखक कौन कौन है, तो उन्हीं को लेकर हम इस काव्य को पूरा करेंगे। तो देखिए पहला जो चैप्टर है आपका वो है कड़बक, वो लिखा गया है मलिक मोहम्मद जायसी जी के द्वारा। दूसरा है पद, सूरदास के पद आए हैं आपके। दूसरे तीसरे नंबर के जो पद है वो तुलसीदास के पद आए हैं, यानी कि सूर, तुलसी और जायसी जी तीनों को पढ़ने वाले हो आप। छप्पे नाभादास जी के द्वारा लिखा गया है। छप्पे क्या है? एक छंद है। क्या है? छप्पे एक छंद है। कवित्व भी ये कवित्व छंद में लिखा गया है और ये शिवराज भूषण जी के द्वारा लिखा गया है। तुमुल कोलाहल कला में जयशंकर प्रसाद जी की बहुत ही अनोखी रचना है। पुत्र वियोग सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा लिखी गई है पुत्र वियोग। आगे देखिए उषा शमशेर बहादुर सिंह जी की रचना है। जन जन का चेहरा एक गजानन माधव मुक्ति बोध जी के द्वारा लिखा गया। अधिनायक रघुवीर सहाय जी के द्वारा लिखा गया। प्यारे नन्हे बेटे को विनोद कुमार शुक्ल जी के द्वारा। हार जीत अशोक वाजपेयी जी के द्वारा। गांव का घर ज्ञानेंद्र पति जी के द्वारा। तो ये थे आपके काव्य के चैप्टर, जो पूरे तेरह चैप्टर है और ऐसे ही तेरह चैप्टर हमने गद्य में कर लिए हैं और बाकी के तेरह चैप्टर हम पद्य में करने वाले हैं। तो जी जान से आप लग जाइए पढ़ाई में, क्योंकि आपको पढ़ाई करनी है। इतना जितना हमने पढ़ लिया है उसको रिवाइज करना है, उसको ध्यान में रखना है और पढ़ने वाले हैं उसके लिए कमर कसनी है, यानी कि बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है। तो इसी के साथ देखिए आज हमारा जो काव्य का परिचय है वो पूरा हुआ है। हम कैसे काव्य पढ़ने वाले हैं, कौन कौन से चैप्टर पढ़ने वाले हैं, किन किन काव्य के अंगों के रूप में, क्योंकि जब हम कविताओं की सप्रसंग व्याख्या करेंगे तो व्याख्या करने के साथ ही हमें ये पता चलेगा कि उसमें काव्य की कला पक्ष क्या है, भाव पक्ष क्या है, कला पक्ष में कौन कौन सा अलंकार काम में लिया गया है, कौन सा छंद था इसमें, कौन सा रस है इसमें, कौन से काव्य गुण है, कौन सी शब्द शक्ति का प्रयोग किया गया है। तो इन सारी चीज़ों का जब तक हमें पता ही नहीं है तो हम कैसे पढ़ेंगे इनको। तो ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है, बहुत अच्छे से पढ़नी है।
और लेकर आते हैं हम नया चैप्टर आपका कड़बक, जो लिखा गया है मलिक मोहम्मद जायसी जी के द्वारा। तो तैयार हो जाइए कड़बक को पढ़ने के लिए, मलिक मोहम्मद जायसी जी के जीवन परिचय को पढ़ने के लिए, कड़बक के माध्यम से वो जनता को, जन सामान्य को क्या बताना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें पढ़ने के लिए। तब तक के लिए थैंक यू.